अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं आप सबको YouTube channel English literature पर welcome कहती हूँ। आज जो टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं वो है Harry Potter by J K Rowling. और इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Harry Potter के करैक्टर्स को, ठीक है। जितने भी करैक्टर्स हमारे पास थ्रू आउट the series आए हैं, फिलोसोफर स्टोन के अंदर, चैम्बर ऑफ सीक्रेट के अंदर, अज़काबान के अंदर, इन शॉर्ट थ्रू आउट जितनी भी सीरीज़ आ चुकी हैं उनके अंदर जितने भी करैक्टर्स आए हैं तो उन करैक्टर्स को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। ये वीडियो लंबी ज़रूर होगी, लेकिन आप अगर Harry Potter सीरीज़ को अच्छे से अंडरस्टैंड करना चाहते हैं और उनके करैक्टर्स को समझना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि अगर आप ये वीडियो कंप्लीट देखते हैं तो आपको करैक्टर्स के अलावा भी इसमें बहुत से कॉन्सेप्ट्स मिलेंगे। और साथ ही साथ अगर आपके पेपर के अंदर करैक्टर्स के ऊपर या करैक्टर के कंपैरिजन के ऊपर कोई ना कोई क्वेश्चंस आता है, ठीक है, क्वेश्चंस आते हैं, तो आप उसको भी इजीली अटेम्प्ट कर पाएंगे, ठीक है। तो टाइम को वेस्ट किए बगैर अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला जो करैक्टर हमारे पास है, most important character Harry Potter. Full name है हैरी जेम्स पॉटर, ठीक है। अब हैरी जेम्स जो पॉटर है ना, ये थर्टी फर्स्ट जुलाई नाइनटीन एटी को पैदा हुआ था, ठीक है, नाइनटीन एटी। अब इसका ब्लड स्टेटस क्या है? हाफ ब्लड है। अब हाफ ब्लड कौन होता है, मैं आपको बताती चलूँ। ऐसा बंदा जिसके जो पेरेंट्स हैं ना, पेरेंट्स में से एक तो प्योर ब्लड हो, मींस एक ऐसी फैमिली में पैदा हो जिसके पेरेंट्स भी विजिट और विच ही हो, लेकिन दूसरा बंदा ऐसा हो जिसकी जो पेरेंट्स हैं वो मगल हो। मगल मीन्स जिनको मैजिक नहीं आता। आसान करके बताती हूँ, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं हूँ, ठीक है, मेरे फादर हैं, मेरी मदर है। मेरे फादर जो हैं वो विज़र्ड है, जिनको जादू आता है, ठीक है। और मेरे फादर के जो फादर यानी कि मेरे जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं उनको भी जादू आता है, वो भी विज़र्ड एंड विचेस हैं, ठीक है। तो क्या हुआ, मेरे फादर क्या हुए, फादर मेरे प्योर ब्लड हो गए, ठीक हो गया। और उसके अलावा मेरी मदर है, उनको मैजिक आता है, तो वो क्या है, एक विच। लेकिन मेरी मदर की जो मदर और फादर है, ठीक है, जो मेरे ग्रैंड पेरेंट्स हैं मदर की तरफ से, उनको जादू नहीं आता, ठीक है। तो वो क्या हो गए, वो मगल हो गए, ठीक हो गया। तो अब जो फिर मेरा ब्लड स्टेटस होगा ना, वो हाफ ब्लड होगा। क्यों? क्योंकि मेरे एक तरफ से जो पैटर्नल जो ग्रैंड पेरेंट्स थे वो प्योर ब्लड थे, दूसरी तरफ से जो मेरे मैटरनल ग्रैंड पेरेंट्स थे वो क्या हुए, वो हुए मगल। ठीक हो गया। लेकिन आगे से जो मेरे फादर और जो मेरी मदर थी वो क्या थी, दोनों विजिट और विच थी। और आगे से मतलब मैं आई तो मैं क्या हुई, हाफ ब्लड हो गई। समझाने के लिए बताया था आपको, I hope कि आपको हाफ ब्लड का समझ लग गया होगा। ठीक है, तो सेम ऐसे ही Harry Potter के साथ था। Harry Potter के जो फादर थे वो एक प्योर ब्लड थे। ठीक है, Harry Potter के जो फादर और जो ग्रैंडफादर थे वो भी मैजिक जानते थे। लेकिन जो Harry Potter की मदर थी वो क्या थी, वो एक विच तो थी, लेकिन Harry Potter की जो मदर की मदर थी और फादर थे, ठीक है, वो मैजिक नहीं जानते थे, वो मगल थे। तो J K Rowling ने ऐसे लोग जिनको मैजिक नहीं आता अपनी राइटिंग के अंदर मगल का वर्ड यूज़ किया उनके लिए। ठीक है, और जिनको मैजिक आता है वो विजिट या विच है। ठीक है, और जिनका टोटली जो पेरेंट्स का हेरिटेज रहा है, जो ख़ानदान से चलता आ रहा है, दादा पर दादा सो ऑन, वो सब के सब जादू जानते हैं, तो वो क्या है, वो प्योर ब्लड है। ठीक हो गया। तो अब आपको क्लियर हो चुका होगा कि व्हाट इज़ हाफ ब्लड. ठीक है, तो हैरी का जो ब्लड स्टेटस था वो था हाफ ब्लड। इवन कि हमारे पास एक बुक भी आती है हाफ ब्लड के नेम से, जिसका नाम है Harry Potter and the Half Blood Prince. ठीक, अब बात करते हैं फर्दर हैरी के करेक्टर के ऊपर ही कि इसके जो हैरी के टाइटल्स थे, मींस जो निक नेम थे, अदर्स नेम थे, वो कौन कौन से थे। एक था बॉय हु लिव्ड, ठीक है, दूसरा है चूजन वन, तीसरा है मास्टर ऑफ डेथ, इसके अलावा इसको लाइटनिंग और पॉटर बॉय भी कहा गया। Harry Potter के फादर का नाम जेम्स पॉटर था और मदर का नाम लिली पॉटर। और जो इसके मदर और फादर जो थे ना, वो डम्बलडोर की एक आर्मी थी, उसका नाम था ऑर्डर ऑफ द फिनिक्स। ठीक है, उसके मेंबर्स थे। अब ये ऑर्डर ऑफ द फिनिक्स थे ना, इनका पर्पस क्या था? इनका पर्पस था वोल्डेमॉर्ट को ख़त्म करना। ये जो आर्मी थी वोल्डेमॉर्ट के अगेंस्ट थी। ठीक है, वोल्डेमॉर्ट कौन है? वोल्डेमॉर्ट जो है ना, इसके अंदर एक नेगेटिव जो होता है ना, एंटागोनिस्ट दिखाया गया है, जिसके खिलाफ सारी जंग चल रही है। और इसमें प्रोटैगोनिस्ट कौन है मेन? हमारा Harry Potter. Harry Potter जो है वो प्रोटैगोनिस्ट है, जिसने क्या करना है, जिसने वोल्डेमॉर्ट को मारना है। अब क्या है, जो Harry Potter की जो बर्थ थी ना, ये एक प्रोफेसी थी। अब एक ऐसी प्रोफेसी थी, ये बताया गया था कि Harry Potter जो है जब वो पैदा होगा तो वो लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट को मार देगा। ठीक है, ये एक प्रोफेसी दी गई थी इसके अबाउट।
अब जब पैदा हुआ Harry Potter, ठीक है, तो लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट जो है वो Harry Potter को मारने के लिए निकल गया। किसने बताया उसके बारे में? उसके बारे में उसको सेवरस स्नेप ने बताया कि Harry Potter इस टाइम पीरियड पे यहाँ यहाँ है, ठीक है। तो अब जो है जब निकला वोल्डेमॉर्ट मारने के लिए हैरी को, तो उस दौरान क्या हुआ, जो पॉटर की फैमिली थी वो तो छुप गई, लेकिन वोल्डेमॉर्ट ने उनको ढूंढा और उनको मारने की अटैम्प्ट की। उसने Harry Potter को मारने की अटैम्प्ट की। उस टाइम पीरियड पे हैरी एक साल थ्री मंथ्स का होगा, और उस टाइम पीरियड पे जब उसने मारना चाहा Harry Potter को, हैरी की मदर ने आके एक शेल्टर प्रोवाइड किया, ठीक है, एक वॉल क्रिएट कर दी हैरी के इर्द गिर्द। मीन्स जो हैरी की मदर का लव है वो प्रूव हुआ क्या हैरी के लिए एक वॉल, क्योंकि हैरी की जो मदर थी वो बिल्कुल हैरी के आगे आके खड़ी हो गई, ठीक है। अब उससे क्या हुआ, हैरी की मदर की डेथ हो गई, हैरी के फादर की भी डेथ हो गई, लेकिन जो Harry Potter है जो बहुत छोटा बच्चा था, ठीक है, उसकी डेथ नहीं हुई। और उसके फेस के ऊपर, ये बिल्कुल हेड के ऊपर एक स्कार है ना एन शेप का, वो बन गया। वो कब बना? जब वोल्डेमॉर्ट ने उसको मारने की अटेम्प्ट की, लेकिन उसको मार नहीं पाया। तो इससे वोल्डेमॉर्ट का फर्स्ट डाउनफॉल जो है हमारे सामने आ जाता है। और इसी के बाद से हैरी फेमस हो गया किस नाम से? बॉय हु लिव्ड, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ वाहिद सर्वाइवर था जो कि वोल्डेमॉर्ट के किलिंग कर्स से बच गया। अब आपको इसके करेक्टर के साथ साथ स्टोरी का बैकग्राउंड भी क्लियर होता जाएगा साथ साथ, मतलब आपको स्टोरी की सेंस भी समझ लग जाएगी कि क्यों ये Harry Potter सीरीज़ लिखी जा रही है आगे। अच्छा, अब क्या हुआ कि जब Harry Potter के फादर और मदर की डेथ हो गई तो उस टाइम पीरियड पे अब Harry Potter जो है वो ऑर्फन हो गया, ठीक है। और क्या हुआ कि जो ये ऑर्फन सन था इसको इसके मुगल आंट और मगल जो अंकल है उनके पास भेज दिया गया, ठीक है। अब इसकी मगल आंट का नाम आंट पेटूनिया था और मगल अंकल का नाम जो था ना अंकल वर्नन था, वर्नन डर्सले। अब क्या हुआ जब उनके पास भेजा गया एल्बस डम्बलडोर। एल्बस डम्बलडोर कौन है? ये मेन कैरेक्टर है, ठीक है, ये हेड है स्कूल का। अब मैं एक कैरेक्टर जो है ना आगे वन बाय वन डिस्कस करूँगी, अभी बस मेन मेन नेम लेके हैरी को ही मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ क्योंकि मेरा भी मेन फोकस Harry Potter के ऊपर है, ठीक है। वो डम्बलडोर जानता था कि जो आंट पेटूनिया है और उसके बाद जो है अंकल है ये इतने अच्छे नहीं हैं, ठीक है, ये Harry Potter से अच्छा ट्रीटमेंट नहीं करेंगे, लेकिन उसको हैरी को लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट से बचाने के लिए इनको Harry Potter को आंट पेटूनिया और अंकल वैंडन के पास छोड़ना पड़ा। अब जब वहाँ पे छोड़ गए तो उन्होंने Harry Potter के साथ बहुत ही बुरा ट्रीटमेंट किया और उसको बड़ा किया, क्योंकि वो एक उनके लिए उनकी अपनी औलाद नहीं था, ठीक है। उनकी आंट पेटूनिया जो थी ना, पेटूनिया लिली की बहन थी। लिली कौन है? Harry Potter की मदर। तो पेटूनिया कौन हुई? Harry Potter की आंट, आंटी। और पेटूनिया जो थी वो डिसलाइक करती थी लिली को, क्योंकि लिली जो थी उसके पास मैजिक का गिफ्ट था और ये जो चीज़ थी ना जेलेसी का फैक्टर क्रिएट कर देती थी पेटूनिया के अंदर, ठीक है। तो हैरी कैसे बड़ा हुआ? अब्यूज्ड और निगलेक्टेड चाइल्ड के तौर पे बड़ा हुआ। अब इसकी इलेवेंथ बर्थडे थी जब Harry Potter की, तो उस टाइम पीरियड पे हैरी को पता लगा कि हैरी एक विजर्ड है, जिसको किसने बताया? हैग्रिड ने बताया। फिर 1991 के अंदर हैरी जो है Hogwarts school of witchcraft and wizardry में चला गया। वहाँ पे सोर्टिंग हैट ने, सोर्टिंग हैट होती है ऐसी हैट जो लोगों को डिफरेंट ग्रुप्स के अंदर क्लासीफाई कर दे। सोर्टिंग का मतलब होता है ना सिस्टमेटिकली अरेंज करना, ठीक है। तो सोर्टिंग हैट है जो उसने हैरी को क्या किया, वो चाहते थे कि हैरी जो है ना स्लिथरिन ग्रुप के अंदर चले जाए। हमारे स्कूल्स में होता है ना section A, section B, section C, ठीक है। तो इस तरह वहाँ पे था स्लिथरिन, ठीक है, और इसके अलावा वहाँ पे था ग्रिफिंडर, ठीक है, डिफरेंट ग्रुप्स थे। तो वो जो सोर्टिंग हैट थी ना वो हैरी को स्लिथरिन हाउस के अंदर भेजना चाहती थी, लेकिन हैरी जो है वो कहता है मुझे स्लिथरिन में मत भेजना। फिर वो हैरी को जो सोर्टिंग हैट है वो ग्रिफिंडर के अंदर भेज देती है। बाद में हैरी की दोस्ती रॉन वीज़ली से और हरमाइनी ग्रेंजर से हो जाती है। उसके बाद जो है ये क्विडिच एक गेम होती है, बहुत इंपॉर्टेंट गेम है, उसका सीकर बन जाता है। फिर ये क्विडिच कैप्टन भी बन जाता है और ये जो है ना सिक्स इयर्स के अंदर दो क्विडिच कप्स विन करता है। फिलोसफर स्टोन जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टोन है, ठीक है। जब ये पार्ट वन हमारे पास आता है Harry Potter and the Philosopher Stones, उसके अंदर ये जो है फिलोसफर स्टोन को प्रोटेक्ट करता है वोल्डेमॉर्ट से। फिर नेक्स्ट नेक्स्ट में ये रॉन वीज़ली की जो सिस्टर है गिनी वीज़ली, उसको बचाता है। एक बेसिलिस्क स्नेक है उससे बचाता है उसको, ठीक है। इसके अलावा जब विज़र्ड टूर्नामेंट होता है तो उसके अंदर सेड्रिक डिगरी है, उस बंदे को ये बचाता है, कोशिश करता है लेकिन बचा नहीं पाता, उसकी डेथ हो जाती है, ठीक है। और वहाँ से लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट वापस आ जाता है। जब उसकी डेथ होती है तो उसके ऊपर बड़ा इम्पैक्ट होता है इस चीज़ का। इसके बाद जो है ये डम्बलडोर्स आर्मी क्रिएट करता है, लोगों को सिखाता है कि चार्म कैसे करना है, जादू कैसे करना है, ठीक है। फिर इसके बाद जो है ये एक मिस्टीरियस बैटल होती है वोल्डेमॉर्ट के साथ।
और वोल्डेमॉर्ट के साथ इसकी हर पार्ट में, हर बुक के अंदर कहीं ना कहीं वॉर ज़रूर होगी। फिर इसके अलावा जो है battle of the department of mysteries के अंदर जो है क्या करता है, इसका गॉड फादर जिसका नाम सीरियस ब्लैक है, ये उसको खो बैठता है, उसकी डेथ हो जाती है। ये हैरी हैरी और रॉन और हरमाइनी मिलके जो है हॉरक्रक्सेस, हॉरक्रक्सेस क्या है जिसके अंदर वोल्डेमॉर्ट ने अपनी जान डाली हुई है, लाइफ डाली हुई है, जैसे कहते हैं तोते में जान डाल देना, तो डिफरेंट हॉरक्रक्सेस है उसके अंदर ना वोल्डेमॉर्ट ने अपनी लाइफ डाली हुई है। ये जब तक उनको डिस्ट्रॉय नहीं किया जाएगा तब तक वोल्डेमॉर्ट मर नहीं सकता। तो रॉन वीज़ली, हैरी और हरमाइनी मिलके उनको डिस्ट्रॉय करते हैं। फिर बैटल ऑफ हॉगवर्ट्स हो रही होती है, उसके अंदर जो हैरी है उसके अंदर हैरी क्या होता है, उसके ऊपर वोल्डेमॉर्ट अपना चार्म कर देता है, अपना जादू कर देता है हैरी को डिस्ट्रॉय करने के लिए। तो हैरी उस स्टेट में होता है, कोई एक स्टेट होती है लिम्बो, वो स्टेट ऐसी होती है जिसके अंदर बंदा डेथ और जो है ना ज़िंदगी और मौत के दरमियान में होता है, a state between life and death. अब उस स्टेट में जब हैरी होता है तब उसको एल्बस डम्बलडोर होता है, वो मिलता है और वो हैरी को सारी इंफॉर्मेशन देता है वोल्डेमॉर्ट के अबाउट। फिर उसके बाद हैरी जो है उससे पूछा जाता है, वो डम्बलडोर पूछता है कि तुम अब क्या हो, मूव ऑन करना चाहते हो या ज़िंदा रहना चाहते हो। तो हैरी चूज़ करता है टू लिव। और उसके बाद जब वो उठता है और फिर क्या करता है, वो उठने के बाद वो वोल्डेमॉर्ट को हरा देता है और उसको हराने के बाद ख़त्म कर देता है वहाँ से। हैरी जो है इसको मास्टर ऑफ डेथ भी कहा जाता है। अब जब वॉर ख़त्म होती है तो हैरी अभी सेवनटीन ईयर्स का है, तो उस टाइम वो ऑरोरा बन जाता है, A U R O R. अब ये ये वर्ड का मतलब क्या है? सॉरी it's अरोर, अरोर बन जाता है। ये वर्ड का मतलब क्या है? अरोर वो विजिट और विच होता है, ठीक है, जो कि लॉ को इन्फॉर्म, लॉ की इन्फॉर्मेंस इन्फॉर्म फोर्समेंट के लिए काम करता है, ठीक है, लॉ की इन्फोर्समेंट के लिए काम करता है। Who acted as highly trained law enforcement. इनको डार्क विजिट कैचर्स भी कहा जाता है। फिर जब ये अरोर के तौर पे अपॉइंट हुआ ना, तो इसने रिफॉर्म किया, रेवोल्यूशनाइज किया मिनिस्ट्री ऑफ मैजिक को। फिर इसके बाद ये शादी कर लेता है जिनी वीज़ली से, जिससे इसके तीन बच्चे होते हैं। एक का नाम जेम्स सीरियस, जो सीरियस नाम रखा गया इसने अपने फादर, सॉरी अपने गॉड फादर से, और जेम्स इसने अपने फादर से लिया, ठीक है। इसके बाद जो दूसरा था उसका नाम था एल्बस सेवरस, जो एल्बस था वो डम्बलडोर के नेम से, और सेवरस जो था वो सेवरस स्नेप के नेम से लिया इसने। तीसरा था लिली लूना, जो लिली लूना नेम था इसने कहाँ से लिया था?
लिली जो था इसकी मदर का नेम था और लूना लूना लवगुड, ये कौन थी हम आगे डिस्कस करेंगे। फिर 2017 के अंदर जो Harry Potter था उसको प्रमोट कर दिया गया head of the Auror office at the age of 26, ठीक है। और ऑफिस के तौर पे उसको प्रमोट कर दिया गया हेड के तौर पर। और अब वो हॉगवर्ट्स में क्या करता है, defence against defence against the dark arts के लेक्चर्स देता है हॉगवर्ट्स स्कूल के अंदर। तो ये सारी इंफॉर्मेशन थी Harry Potter के करेक्टर के अबाउट। अब बात कर लेते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट करेक्टर की, जो कि है Hermione Granger. Miss Hermione Granger बहुत इंपॉर्टेंट करेक्टर है ये भी। ये 19 सितंबर 1979 में पैदा होती हैं और इनका ब्लड स्टेटस है मगल बॉर्न। मगल बॉर्न कौन सा बच्चा होता है? ऐसा बच्चा जिसका ना ही फादर मैजिक जानता हो और ना ही मदर, ठीक है। तो मदर भी जिसकी मैजिक ना जाने, जिसके फादर भी मैजिक ना जाने, उसको मगल बॉर्न कहते हैं। ठीक हो गया। और इसके अलावा इसके जो डिफरेंट टाइटल्स थे वो क्या थे? लिटिल मिस प्रीफेक्ट, परफेक्ट और हरमे, ठीक है। ये दो इसके दूसरे नेम्स थे। 11 ईयर्स की थी जब इसको पहली दफ़ा पता लगा कि ये मैजिक जानती है, इसकी जो नेचर है वो मैजिकल नेचर है और इसको Hogwarts school of witchcraft and wizardry से इनविटेशन आया था। वहाँ पे 1991 की बात है कि हरमाइनी ने हॉगवर्ट्स स्कूल को अटेंड करना शुरू कर दिया था और ये ग्रिफिंडर हाउस में चली गई थी। अब हाउस में बता दूँ आपको, वहाँ पे एक था ग्रिफिंडर, एक स्लिथरिन था, एक हफलपफ था, एक और हाउस था जिसका नाम था रेवनक्लॉ, ठीक है। ये चार हाउस थे, ये डिफरेंट फोर हाउसेस थे जिसके अंदर सोर्टिंग हैट के थ्रू डिफरेंट हाउस के अंदर सोर्ट किया जाता था, क्लासीफाई किया जाता था। बहुत ही इंटेलिजेंट स्टूडेंट थी ये और इसको हर चाम के ऊपर, हर मैजिक के ऊपर बड़ा कमांड था और इसने बड़ी हेल्प की Harry Potter की फिलोसोफर स्टोन को वोल्डेमॉर्ट से प्रोटेक्ट करने में। जब इसका सेकेंड ईयर था तो इसके बाद इसने बड़ा की रोल अदा किया, बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया किसके अंदर, चैम्बर ऑफ सीक्रेट्स के ऊपर, उसकी डिस्कवरी के ऊपर, ठीक है। जब चैम्बर ऑफ सीक्रेट्स के ऊपर ये डिस्कवरी के ऊपर काम कर रही थी उसकी, तो उस दौरान पे बेसिलिस्क नाम का एक स्नेक था, एक सरपेंट था, ठीक है, जो कि एक फीमेल सरपेंट था, उसके आंखों में जो कोई भी देखता था तो वो उसका विक्टिम बन के बेहोश हो जाता था, अपने सेंसेस खो बैठता था, तो ये भी उसका विक्टिम बन चुकी थी। लेकिन मैडम पोम्फरे और जो प्रोफेसर स्प्राउट थी उनकी मदद से ये बिल्कुल ठीक हो चुकी थी। अब नेक्स्ट ईयर जो थी, जब नेक्स्ट ईयर में इसको टाइम टर्नर दिया गया और उसके बाद टाइम टर्नर देने के बाद इसको टाइम टर्नर को यूज़ करने के लिए भी परमिशन दी गई। टाइम टर्नर क्या था, जो आपको आ, कहते नहीं टाइम मशीन का काम करना, ठीक है, जो आपका टाइम ही टर्न कर दे, वो काम करता था। एक लॉकेट था इसके पास, तो उसको प्रोफेसर मैकगोनागल ने वो टाइम टर्नर दिया था ताकि ये अपनी जो इसकी स्टडी का इंटरेस्ट है, अपने सब्जेक्ट्स का जो इंटरेस्ट है सेम टाइम पे, ठीक है, वो अपना इंटरेस्ट पूरा कर सके और अपनी हर क्लास को प्रॉपर वे में अटेंड कर सके, ठीक है। लेटर ऑन क्या हुआ, Harry Potter ने और हरमाइनी ने मिलकर उस टाइम टर्नर को यूज़ किया सीरियस ब्लैक को रेस्क्यू करने के लिए, ठीक है, और बकबीक को बचाने के लिए। फिर उसके बाद जब इसका फोर्थ ईयर था हरमाइनी का, फोर्थ ईयर के अंदर इसने हाउस एल्व्स के लिए वॉइस रेस की और उनकी प्रोटेक्शन के लिए काम किया। फिफ्थ ईयर के अंदर जब हरमाइनी थी, उसने डम्बलडोर्स की आर्मी के लिए जो प्रिपरेशन करनी थी, जो फोर्स को क्रिएट करना था, उसमें हैरी की हेल्प की। और जो हॉगवर्ट्स स्कूल में सिक्स ईयर था इसका, तब ये प्रीफेक्ट बन गई थी। थ्रू आउट द स्टोरी जो है हरमाइनी का बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल रहा है। अगर हरमाइनी ना होती तो शायद Harry Potter जो है वो क्रक्सेस को डिस्ट्रॉय ना कर सकता, ठीक है। Harry Potter और जो हरमाइनी और रॉन वीज़ली है, इन तीनों ने मिलकर थ्रू एंड थ्रू जो थ्रू आउट द सीरीज़ हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल अदा किया अपना। हरमाइनी की शादी हो जाती है रॉन वीज़ली से और इनके वहाँ से दो चिल्ड्रन होते हैं, एक का नाम होता है रोज़ और दूसरा का नाम होता है होगो। अब है हमारे पास नेक्स्ट करेक्टर जिसका नाम है Ron Weasley. Ron Weasley first March 1980 में पैदा होता है। ये एक इसका जो स्टेटस है, ब्लड स्टेटस, वो प्योर ब्लड है, ठीक है। ये सिक्स्थ और यंगेस्ट सन है ऑर्थर और मोली वीज़ली का। 1991 में इसने Hogwarts school of witchcraft and wizardry को अटेंड किया था। Harry Potter और हरमाइनी के साथ इसको भी, भी ग्रिफिंडर हाउस में ही रखा गया था। थ्रू आउट जितनी भी ट्रबल्स आई, जितनी भी मुसीबतें और परेशानियाँ आई ना, हर एक के अंदर रॉन वीज़ली हरमाइनी और हैरी के साथ था और उनके साथ मिलके इसने प्रॉपर काम किया। और इनकी मैंने जैसे पहले भी बताया आपको, सपोर्ट के बगैर कुछ हो ही नहीं सकता था, इन तीनों की सपोर्ट के बगैर आपस में तो उन्होंने मिलकर इकट्ठे काम किया। अपने जब इसका Harry Potter का फिफ्थ ईयर चल रहा था उस टाइम पीरियड पे जो सॉरी रॉन वीज़ली का अपने फिफ्थ ईयर के अंदर ये प्रीफेक्ट भी बन गया था और एक कीपर भी बन गया था ग्रिफिंडर क्विडिच टीम के अंदर। अपने स्कूल का लास्ट ईयर इसने स्किप कर दिया था क्योंकि हैरी और हरमाइनी के साथ मिलकर ये जितने भी जो हॉरक्रक्सेस थे जिसके अंदर वोल्डेमॉर्ट ने अपनी लाइफ को इंसर्ट किया हुआ था, लाइफ को डाला हुआ था, उनको डिस्ट्रॉय करना था, तो इसलिए उनके साथ मिलकर डिस्ट्रॉय करने के लिए इसने अपना लास्ट ईयर स्कूल का स्किप कर दिया था। और 1998 में बैटल ऑफ हॉगवर्ट्स के अंदर इसने फ़ाइट भी की थी, जिस फाइट में इसके ब्रदर फ्रेड की डेथ हो गई थी। और वॉर के बाद हैरी की तरह रोन भी जो था वो और और बन गया था और इसकी शादी हो जाती है हरमाइनी से। नेक्स्ट कैरेक्टर की तरफ आते हैं, उसका नाम है ड्रैको मैलफॉय। जो ड्रैको मैलफॉय है ना, मैंने इसका नाम ख़तरनाक तरीके से क्यों लिया, क्योंकि एक ख़तरनाक करेक्टर है, स्टार्टिंग पे दिखाया गया। अब जो है ये 5 जून 1980 में पैदा होता है, ठीक है, और ये प्योर ब्लड है और ये इकलौती औलाद है अपने माँ बाप की, ठीक है। ल्यूशियस और नार्किसा इसके माँ बाप का नाम है। ल्यूशियस जो है इसका फादर और नार्किसा मैलफॉय इसकी मदर। इसके जो फादर थे ये डेथ ईटर भी थे, he is a son of Death Eater, ठीक है। ड्रैको जो है ये ब्लड की प्योरिटी पे बहुत ज़्यादा ना बिलीव करता है, ठीक है। इवन के इसने हरमाइनी को बड़ा क्रिटिसाइज़ किया था मड ब्लड कहकर। मड ब्लड जो एक गाली है किन के लिए, मगल बॉर्न चाइल्ड के लिए, ठीक है। इसने जो है 1991 से लेकर 1998 तक Hogwarts school of witchcraft and wizardry को अटेंड किया और इसको स्लिथरिन हाउस में रखा गया था। अब जो एक मज़े की बात, जो वोल्डेमॉर्ट है ना वो भी स्लिथरिन हाउस में ही था, ठीक है। मोस्टली जो इवल्स है ना वो स्लिथरिन में जा रहे हैं। इसके क्लोजेस्ट जो फ्रेंड्स थे वो क्रैब एंड कॉयल थे, गोयल थे। इसके फिफ्थ ईयर में इसके फादर को इम्प्रिजन कर दिया गया था अज़काबान जेल के अंदर, जो कि बड़ी ख़तरनाक जेल है। और जो लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट था उसने चार्ज किया ड्रैको को। क्या किया इसने, इसने ड्रैको को डेथ ईटर बना दिया at the age of 16। लेकिन उसके बाद ये क्विकली डिसइल्यूजन्ड हो गया कि जो ये लाइफ स्टाइल गुजारा है ये अच्छी नहीं है। ये जो था इसको टास्क दिया गया, उसने टास्क दिया था थे कि तुमने एल्बस डम्बलडोर को मर्डर करना है, मार देना है। लेकिन ये अनेबल था, अपने टास्क को कंप्लीट नहीं कर पाया, unable to complete his task of murdering Albus Dumbledore. अब उसके बाद जो है ये टास्क सेवरस स्नेप ने ले लिया था और उसके बाद जो है सेवरस स्नेप ने अपनी ड्यूटीज़ को परफॉर्म किया और डम्बलडोर को डम्बलडोर के कहने पे ही मारा। जी बिल्कुल। अच्छा क्यों मारा मैं बताऊंगी बाद में आपको, क्योंकि जब हम करेक्टर डिस्कस करेंगे तब मैं बताऊंगी आपको। अब जब 2017 का टाइम पीरियड था, ड्रैको ने शादी कर ली एस्टोरिया ग्रीन ग्रास से, ठीक है, और इसकी फिर एक बच्ची पैदा हुई जिसका नाम था स्कॉर्पियस हाइपरियन मैलफॉय, ठीक है। अब अगला करेक्टर डिस्कस कर लेते हैं विच इज़ वोल्डेमॉर्ट, ठीक है, जो किसी के भी काम में नाक नहीं उड़ाता, नाक नहीं अड़ाता, क्योंकि इसके पास नाक ही नहीं है। अब वोल्डेमॉर्ट जो है one of the most important characters है लिस्ट के अंदर ये।
क्यों? क्योंकि ये एंटागोनिस्ट है और सारी ही जंग इसकी और किसकी है? Harry Potter की। अब वोल्डेमॉर्ट कौन था, इसकी हिस्ट्री डिस्कस करते हैं। You know who he who must not be named और द डार्क लॉर्ड, इसके दो नाम हैं, ठीक है। तो ये जो वोल्डेमॉर्ट है ना, ये मगल चाइल्ड से बहुत नफ़रत करता है। मगल्स जिनके पेरेंट्स जो हैं वो मैजिक नहीं जानते, ठीक है। अब इंटरेस्टिंग बात, ये खुद एक हाफ ब्लड था और हाफ ब्लड ये खुद था, लेकिन इसको पसंद कौन थे? प्योर ब्लड्स, ठीक है। इसका पूरा नाम क्या लिया जाता है? टॉम मार्वोलो रिडल। ये पैदा होता है थर्टी फर्स्ट दिसंबर और 1926, ये इसकी डेट ऑफ बर्थ है। इसमें और हैरी में बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटीज़ हैं, किरदार वाइज नहीं लेकिन लाइफ के लिहाज से। कैसे? हैरी भी ऑर्फन था और ये भी ऑर्फन ही था। इसके जो फादर थे उनका नाम था टॉम और इसकी जो मदर थी उसका नाम था मीरोप रिडल। हिस्ट्री के अंदर ये second most wonderful and powerful wizard माना जाता है और इससे जो सुपीरियर था वो था एल्बस डम्बलडोर, ठीक है। इसकी मदर जो थी, मदर इसकी स्क्विब थी। अब मैंने आपको स्क्विब का तो बताया नहीं, मैंने आपको मगल का बताया। इसके अलावा मैंने आपको बता दिया कि प्योर ब्लड कौन होता है, हाफ ब्लड कौन होता है। अब मैं स्क्विब का बताती हूँ। स्क्विब ऐसे होते हैं, स्क्विब ऑपोजिट होते हैं मगल के। मगल तो वो है ना जिनके पेरेंट्स मैजिक नहीं जानते लेकिन बच्चे जानते हैं, लेकिन स्क्विब वो होते हैं जिनके बच्चे जो है ना, पेरेंट्स मैजिक जानते हैं स्क्विब के, लेकिन बच्चों को मैजिक नहीं करना आता, ठीक है। तो ये टर्म यूज़ किया था उन बच्चों के लिए जिनके पेरेंट्स तो मैजिक जानते हैं लेकिन बच्चों को मैजिक नहीं करना आता। J K Rowling ने अपनी राइटिंग के अंदर स्क्विब का। तो इसकी मदर जो थी वो मदर स्क्विब थी। उसकी जो मदर थी ना, उसको मार्वोलो जो है बड़ा अब्यूज़ करता था, उसका भाई मॉर्फिन बड़ा अब्यूज़ करता था। अब उसके बाद क्या हुआ, जो इसकी माँ थी वो अपना घर छोड़ के भाग गई, अपने साथ उसने स्लिथरिन का लॉकेट ले लिया। जब वो घर छोड़ के गई तो उसको टॉम नाम का एक बंदा था, बड़ा पसंद आ गया। उसने उसको लव पोशन दिया और उससे लव पोशन जब उसने दिया तो उसको वहाँ से क्या हुआ, वोल्डेमॉर्ट पैदा हुआ। जब वोल्डेमॉर्ट पैदा हुआ तो इसकी मदर की डेथ हो गई थी, और लेकिन डेथ से पहले इसकी मदर ने कहा था I hope he looks like his papa, ठीक है। तो वोल्डेमॉर्ट जो है सन है टॉम का।
और जो टॉम है वो ऑलरेडी इसकी बर्थ से पहले ही छोड़ के चला गया था अपनी फैमिली को, लेकिन वो एक प्योर ब्लड था, टॉम को मैजिक आता था। अब क्या हुआ कि जब इसकी माँ की तो डेथ हो गई, और क्योंकि इसकी माँ एक स्क्विब थी इसीलिए ये अपनी माँ को पसंद नहीं करता था, तो इसने अपना नाम क्या रखा, टॉम मार्वोलो रिडल। ठीक है, टॉम इसने कहाँ से लिया? अपने फादर से। मार्वोलो इसने लिया अपने मैटरनल ग्रैंडफादर से, और रिडल इसका सरनेम था। इसके अलावा हैरी की तरह ये भी पार्सल टंग जानता था, स्नेक से बात कैसे करनी है, और स्नेक्स की टंग को पार्सल टंग कहते हैं। ठीक है, लेकिन बात आ जाती है सारी फ्री will की। ये भी एक्सीलेंट विजिट और हैरी भी एक्सीलेंट विजिट। अब बात है फ्री विल की कि हैरी ने उसको किस तरह से यूज़ किया और किस तरह से इसने यूज़ किया। इसने जो है रिडल ने Hogwarts school of witchcraft and wizardry को 1938 में अटेंड किया और इसको स्लिथरिन हाउस के अंदर रखा गया। Harry Potter को भी स्लिथरिन हाउस में रखा जा रहा था, लेकिन Harry Potter ने फ्री will use की वहाँ पे। उसने कहा कि मुझे स्लिथरिन में मत डालना, please, not Slytherin, not Slytherin. तो उसके बाद उसको सॉर्टिंग हैट ने ग्रिफिंडर के अंदर रखा। ये चाहता तो खुद भी जा सकता था, लेकिन इसका मानना था he wish he wish to be different, separate. ठीक है, ये एक कोटेशन है बुक की। अच्छा, अब उसके बाद कहता था it's magic what I can do, I knew I was different, I knew I was special. जब ये छोटा था तब इसने ऐसा कहा था डम्बलडोर को स्कूल में आने से पहले। एंड सॉरी टू से, मैंने कहा था कि इसका जो फादर था वो प्योर ब्लड था, इसका फादर प्योर ब्लड नहीं था, इसका फादर मगल था। ठीक है, मगल मीन्स जिसके मैंने बताया कि पेरेंट्स जो है मैजिक नहीं जानते थे और ये खुद भी मैजिक नहीं जानता था। ठीक है, तो इसीलिए अपने फादर को भी डिसलाइक करता था। तो इसीलिए इसका जो नाम है टॉम मार्वोलो रिडल जो है ना, इसने चेंज करके अपना नाम लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट रखा था। सिक्सटीन ईयर्स का था जब इसने अपना पहला हॉरक्रक्स बनाया था और इसने अपनी जो लाइफ थी उसको सेवन हॉरक्रक्स के अंदर डिवाइड कर दिया था उसने। और उन हॉरक्रक्स के अंदर एक जिसको अनइंटेंशनली हो और इसको नॉलेज भी नहीं था वो Harry Potter खुद बन गया था। ठीक है जी बिल्कुल, जो Harry Potter के हेड के ऊपर स्कार है, ठीक है, वो क्या है, वो बेसिकली वोल्डेमॉर्ट का हॉरक्रक्स है, जो कि वोल्डेमॉर्ट को खुद भी नहीं पता। बहुत ही ब्रूटल करैक्टर दिखाया गया ये वाला, ठीक है, क्रूअल दिखाया गया जिसने काउंटलेस मर्डर्स किए। जो इसके डिफरेंट हॉरक्रक्स थे उनमें एक डायरी थी, ठीक है, दूसरे में इसने जो रिंग ली थी, रिंग इसने ली थी बेसिकली जहाँ जो इसके ग्रैंड मटर्नल ग्रैंड फादर थे ना, और ग्रैंड उनके बेटे यानी कि इसके मामू जो हुए, उनकी रिंग थी, इसने वो चोरी कर ली थी और उसको इसने अपना हॉरक्रक्स बनाया। और उसके बाद जो इसका थर्ड था वो हफल पफ कप था, फोर्थ वन लॉकेट था इसका, और जो फिफ्थ था इसका वो डायडम था, और जो सिक्स था वो हैरी का स्कार था, सेवन जो है वो स्नेक नाइजीनी था। ये सेवन के अंदर इसने डिवाइड किया था अपने जो हॉरक्रक्स थे, और जो एट था वो एट के खुद था, ठीक है। तो टोटल एट फ्रेगमेंट्स थे जिसमें सेवन जो थे हॉरक्रक्सेस इसने बना दिए थे और एट ये हिमसेल्फ। इसकी एक बेटी थी, उसका नाम था डेल्फिनी, ठीक है, जो कि इसकी कहते नहीं है एक हेरिटेज को लेके चलना फैमिली की, वो लेके जाएगी फर्दर सीरीज़ को, ठीक है। और ये डेल्फिनी बेलेट्रिक्स और वोल्डेमॉर्ट की बेटी थी और 1998 के अंदर जो Harry Potter वोल्डेमॉर्ट को मार देता है। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट करेक्टर की जिसका नाम है Snape. Professor Snape, Severus Snape जो है ये 9 जनवरी 1960 में पैदा होता है और इसकी डेथ होती है सेकेंड मई 1998, ठीक है। ये एक हाफ ब्लड प्रिंस इसका टाइटल माना जाता है। इसका स्टेटस भी ब्लड जो है ना, ब्लड स्टेटस, वो हाफ ब्लड है। इसने Hogwarts school of witchcraft and wizardry के अंदर पोशंस मास्टर का काम किया 1981 से 1996 तक। Defence against the dark arts जो है ना, इसने 1996 से 1997 तक काम किया और 1997 से 1998 तक ये हेड मास्टर रहा Hogwarts school of the witchcraft and wizardry का। इसके अलावा ये ऑर्डर ऑफ द फिनिक्स का मेंबर भी था जो कि डम्बलडोर की आर्मी थी, और एक डेथ ईटर भी था। डेथ ईटर जो है वो सपोर्टर है किसके, वोल्डेमॉर्ट के। तो अपेरेंटली तो डेथ ईटर था, लेकिन ये इस चीज़ को मतलब एक्सेप्ट नहीं करता था, ये डेथ ईटर बनना नहीं चाहता था क्योंकि ये डबल लाइफ गुजार रहा था, डेथ ईटर के तौर पे भी और ऑर्डर ऑफ द फिनिक्स के तौर पे भी। तो इसकी जो डबल लाइफ थी उसने एक एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट रोल अदा किया both of the wizarding wars, ठीक है, जो दो वॉर्स हुई हैं इसके अंदर, फर्स्ट वॉर और सेकंड वॉर, और वो किसके हैं, अगेंस्ट वोल्डेमॉर्ट। सेवरस जो है ये मगल फैमिली के अंदर रेज्ड हुआ। जो इसके फादर थे वो मगल थे, इसकी मदर थी वो विच थी। जब ये नाइन इयर्स का था तब ये लिली और पिटूनिया से मिला और इसको लिली से मोहब्बत हो गई और लिली का बहुत ज़्यादा क्लोज फ्रेंड बन गया। लिली जो है वो आपको पता है Harry Potter की मदर है। अच्छा, 1971 की बात है, सेवरस स्नेप ने लिली के साथ हॉगवर्ट्स को ज्वाइन कर लिया। वहाँ पे जो स्नेप था उसको स्लिथरिन हाउस में रख दिया गया।
लेकिन जेम्स पॉटर जो कि Harry Potter के फादर हैं, ठीक है, उस टाइम पे तो नहीं थे ना फादर उसके, वो और सीरियस ब्लैक और जो लिली थी उनको ग्रिफिंडर के अंदर रख दिया गया, ठीक है। उस टाइम पीरियड पे जो जेम्स पॉटर थे बड़ा ही प्राउड किस्म का बंदा था और वो बुलिंग किया करता था, सीरियस ब्लैक भी बुलिंग किया करता था, किसकी? सेवरस स्नेप की, ठीक है। और इसी बेस पे जब स्नेप है वो Harry Potter पैदा होता है और Harry Potter जब जाता है स्कूल तो बड़ा इरिटेबल एटीट्यूड शो करता है टूवर्ड्स जेम्स सन हैरी, ठीक है, जब वो प्रोफेसर था उसका। जब स्नेप यंग था उसका डार्क आर्ट्स के अंदर बड़ा ही इंटरेस्ट बढ़ गया, ठीक है, और उसने जो है ना स्नेप ने वो स्लिथरिन हाउस के अंदर जो है ना बुलीज करना शुरू कर दिया दूसरे लोगों को साथ, ठीक है, मतलब अब वो अच्छा बच्चा नहीं रहा था। और इस बेस पे जो लिली थी उसको बड़ा दुख हुआ और उसकी जो फ्रेंडशिप थी सेवरस स्नेप के साथ वो ख़त्म हो गई। और लिली की इफेक्शंस को वापस लेने के लिए स्नेप ने डेथ ईटर्स को ज्वाइन कर लिया था उस टाइम पीरियड पे। और डेथ ईटर्स जो थी वो कौन थे? वो लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट के मोर्ट के सपोर्टर थे। अब ऐसा हुआ जब लिली की डेथ हो गई और वोल्डेमॉर्ट लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट ने लिली को मार दिया, तो उस टाइम पीरियड पे स्नेप ने डिसाइड किया कि नहीं, मैंने गलत किया बहुत ज़्यादा, मैंने लिली के साथ अच्छा नहीं किया, मुझे लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट को सपोर्ट नहीं करना चाहिए था। तब वो डम्बलडोर की जो आर्मी है ऑर्डर ऑफ the Phoenix वो ज्वाइन कर लेता है और फिर डबल एजेंट के तौर पे एक्ट करता है थ्रू आउट the novel. और जो वोल्डेमॉर्ट है वो उसको अपना जो लॉयल्टीज़ का जो ट्रुथ था वो रिवील ही नहीं होने देता, किसको? वोल्डेमॉर्ट को, जो स्नेप है वो। एल्बस डम्बलडोर जो है बहुत ट्रस्ट करता था इसके ऊपर, स्नेप के ऊपर, ठीक है, और स्नेप के कहने पे ही, सॉरी डम्बलडोर के कहने पे ही स्नेप ने जो है डम्बलडोर को मारा था, ठीक है, क्योंकि इनके दरमियान में एक स्पेशल एग्रीमेंट था। और जब वो जब इसकी प्रोफेसर स्नेप की डेथ होती है तब ये सारी की सारी स्टोरी जो है रिवील होकर किसके सामने आती है? Harry Potter के सामने आती है। डम्बलडोर के कहने पे क्यों मारा था स्नेप ने उसको? क्योंकि ड्रैको मैलफॉय ने स्लो पॉइजनिंग जो होती है ना वो शुरू कर दी हुई थी एल्बस डम्बलडोर की। और जो एल्बस डम्बलडोर की जो वैंड थी ना, एल्डर वैंड, उसका क्या सूरत हाल थी? उसकी ये सूरत हाल थी कि जो जिसको मारता है वैंड फिर उसी के हाथ में चलती है। फॉर एग्जांपल अगर मेरी एक वैंड है, ठीक है, मैजिक वैंड है, और अगर आप मुझे मारते हो और मुझे हरा देते हो ना, तो फिर वो जो मैजिक वैंड है ना वो आपके हाथ में चलेगी, ठीक है। और जो वोल्डेमॉर्ट था वो यही चाहता था कि ड्रैको मैलफॉय जो है वो मार दे एल्बस डम्बलडोर को, और उसकी वैंड जो है ना फिर वो ड्रैको मैलफॉय के हाथ में चलेगी और फिर वो ड्रैको को मार के उसकी वैंड खुद ले लेगा, ठीक है। तो इसीलिए जो एल्बस डम्बलडोर है वो नहीं चाहता था कि मेरी वैंड जो है वो बुरे हाथों में जाए, इसलिए उसने स्नेप को कहा था कि तुमने मुझे मार देना है क्योंकि ऑलरेडी मैं मरने वाला ही हूँ, ठीक है। तो स्नेप की डेथ के बाद सारा कुछ Harry Potter के आगे ये रिवील होता है और Harry Potter जो है ना वो इंश्योर करता है कि इसकी जो पोर्ट्रेट है हॉगवर्ट के अंदर ऑनरिंग के तौर पर है, एज अ हीरो जो है वो सबके सामने डिस्प्ले रहे। इवन कि Harry Potter अपने सेकंड सन का नाम भी एल्बस सेवरस पॉटर रखता है, ठीक है, डम्बलडोर के और सेवरस के नेम के ऊपर। अब जो नेक्स्ट करेक्टर है वो है प्रोफेसर एल्बस डम्बलडोर, ठीक है, जो कि 1881 में पैदा होते हैं और ये जो है 1997 थर्टीथ जून को इनकी डेथ हो जाती है। 115 एज थी तब इनकी और इनका जो ब्लड स्टेटस है वो हाफ ब्लड है। मैरिटल स्टेटस सिंगल, शादी ही नहीं की इन्होंने थ्रू आउट द सीरीज़। ये पहले defence against the dark arts professor रहे हैं, उसके बाद ट्रांसफिगरेशन प्रोफेसर हुए, उसके बाद head master of Hogwarts school of witchcraft and wizardry ये रहे, ठीक है। कि मगल स्पोर्टिंग विजिट थे और इनके जो फादर थे उनका नाम था पर्सिवल डम्बलडोर और इनकी मदर का नाम था कैंड्रा डम्बलडोर। इनके यंगर ब्रदर का नाम था एबरफोर्थ और सिस्टर का नाम था अरियाना। ये एल्डर ब्रदर थे अपने दोनों बहन भाइयों के। इनके फादर की डेथ अज़काबान में हुई थी जब डम्बलडोर यंग थे और इनकी जो मदर और सिस्टर थी उनको एक्सीडेंटली किल्ड कर दिया गया था, मार दिया गया था। इनके जो अर्ली लॉसेस थे उन्होंने ग्रेटली इफ़ेक्ट किया इनको, इवन के इनके डेथ के टाइम पे भी। लेकिन इन जो लॉसेस थे उन्होंने इसको एक बेटर पर्सन बना दिया था। इवन दो वोल्डेमॉर्ट के भी बहुत ग्रेटर लॉसेस थे बट वो क्या बन गए, एक इविल पर्सन। अगेन बात फ्री विल की आ गई। इनका पैट्रोनस जो था वो फोनिक्स था। हाउस इनका भी ग्रिफिंडर था। निकोलस सॉरी निकोलस फ्लेमिंग के फ्लेमल ठीक है साथ मिलकर इन्होंने अल्केमी के ऊपर काम किया और इन्होंने डिस्कवरी की थी यूजेस ऑफ ड्रैगन्स ब्लड, ठीक है, twelve uses of dragons blood के ऊपर। इनकी वैंड का नाम जो था वो एल्डर वैंड था और थ्रू आउट द सीरीज़ इनका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहा है क्योंकि अगर डम्बलडोर ना होते तो हमें जो लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट है उनकी वीकनेस का पता ना चलता और ना ही लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट को हम मार पाते। चलें, वोल्डेमॉर्ट तो मर गया, डम्बलडोर की भी डेथ हो जाती है एक कर्स्ड रिंग से।
क्योंकि मैंने बताया था कि वो जो कर्स्ड रिंग है वो स्लो पॉइजनिंग का काम कर रही थी, जो कि ड्रैको मैलफॉय उनको मारना चाहता था। तो जैसा कि he was about to die by a cursed ring, तो ये प्लान करता है सेवरस स्नेप के साथ अपनी डेथ का, और सेवरस स्नेप जो है वो इसको मार देता है। ठीक है, अब इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट करेक्टर है वो है लूना लवगुड का। ये एक ब्रिटिश विच थी। इसकी जो मदर थी उसकी एक्सीडेंटली डेथ हो चुकी हुई थी जब वो एक चार्म का, एक स्पेल्स का एक्सपेरिमेंट करी थी उस दौरान। तब लूना जो थी वो सिर्फ और सिर्फ नौ साल की थी और बाद में जो लूना की जो अपब्रिंगिंग थी, ठीक है, उसके फादर ने की। उसके फादर जो थे वो एडिटर थे of the magazine the Quibbler, ठीक है, Quibbler Q U I double B L E R, इसके वो एडिटर थे इसके फादर। 1992 से 1999 तक जो लूना है उसने Hogwarts school of witchcraft and wizardry को अटेंड किया था और इसको रेवनक्ला हाउस के अंदर सॉर्टेड किया गया था। अपने फोर्थ ईयर के अंदर इसने डम्बलडोर्स की आर्मी जो थी उसको ज्वाइन कर लिया था, जिसके अंदर जो Harry Potter है वो सबको मैजिक सिखाता था और उसका नाम उसने रखा था डम्बलडोर्स आर्मी, ठीक है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट मेंबर बन गई थी उस ग्रुप की। इसको डेथ ईटर्स ने पकड़ लिया था और इसको जो डॉबी है उसने फ्री किया था। ये लोनली थी लड़की, ठीक है, और ये ना अपने इर्द गिर्द फ्रेंड्स का सर्कल चाहती थी, लेकिन उसके बाद जो है ना इसने कभी भी कंप्रोमाइज़ नहीं किया अपनी ट्रू सेल्फ के लिए, किसी के लिए भी ना, अपनी ट्रू सेल्फ को, ठीक है। ये अपने साथ हमेशा हर मैटर के अंदर जो भी मैटर रहा ये ट्रू ही रही है, ठीक है, सच का साथ देने वाली। और इस बेस पे इसको हैरी और जिनी वीज़ली दोनों बहुत एडमायर करते थे और इसीलिए उन्होंने अपनी बेटी का नाम इसके नेम के ऊपर रखा। नेक्स्ट करेक्टर हमारे पास है हैग्रिड का। बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है हैग्रिड का। हैग्रिड जो हमारे पास फर्स्ट टाइम फर्स्ट सीरीज़ के अंदर ये अपेयर हो जाता है और लास्ट इसकी जो अपीयरेंस है वो Harry Potter and the Deathly Hallows के अंदर होती है, ठीक है। और ये जो है फिक्शनल करेक्टर है पूरी सीरीज़ के अंदर, और ये जो है करेक्टर जब बुक के अंदर इंट्रोड्यूस हुआ तो हाफ जायंट के तौर पे और हाफ ह्यूमन के तौर पे हमारे पास इंट्रोड्यूस हुआ, half giant and half human, ठीक है, जो कि गेम कीपर था और कीपर ऑफ द कीज था एंड ग्राउंड्स ऑफ हॉगवर्ट। जो थर्ड नॉवल है Harry Potter and the Prisoner of Azkaban, उसके अंदर हैग्रिड जो है ना वो प्रमोट हो जाता है care of magical creatures professor के तौर पे। और बाद में ये रिवील होता है कि जो ये हैग्रिड है ये ऑर्डर ऑफ द फिनिक्स जो है उसका मेंबर भी है। नेक्स्ट कैरेक्टर हमारे पास आता है बेलाट्रिक्स का। इसकी बर्थ बर्थ जो है वो 1951 में होती है और ये प्योर ब्लड है इसका स्टेटस। ये एक डार्क विच है और रिगुलस की, ठीक है, रिगुलस ब्लैक और सीरियस ब्लैक की कज़न है। रिगुलस ब्लैक और सीरियस ब्लैक जो है आपस में भाई भाई हैं।
और ये एंड्रोमेडा टोंक्स और नार्किसा मेल्फॉय की सिस्टर है। और नार्किसा मेल्फॉय जो है वो कौन है? वो मदर है किसकी? ड्रैको मेल्फॉय की। ये हाउस ऑफ ब्लैक की मेंबर है। जब ये हॉगवर्ट में थी तो इसको स्लिथरिन हाउस के अंदर रखा गया था। ये एक डेथ ईटर बन गई थी अपनी ग्रेजुएशन के बाद और ये लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट को बहुत ज़्यादा आइडियलाइज करती थी। मोली वीज़ली ने इसको मार दिया था, ठीक है, और डेथ से पहले इसने एक इलिजिटिमेट चाइल्ड को पैदा किया था, इसका नाम है डेल्फिनी। और ये डॉटर किसकी है? ये डॉटर बेसिकली लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट की है। आगे देखते हैं वोल्डेमॉर्ट की, sorry, Dobby the house elf. Dobby जो है ये स्पोर्टिंग प्रोटैगोनिस्ट है Harry Potter की सीरीज़ के अंदर और अपनी फर्स्ट अपीयरेंस इसकी होती है second book the Chamber of Secret के अंदर। नेक्स्ट कैरेक्टर हमारे पास आता है नेविल लॉन्ग बॉटम का। इसकी बर्थ जो है वो थर्टी जून थर्टी जुलाई नाइनटीन एटी में होती है। ये भी प्योर ब्लड है। इसके पेरेंट्स बहुत वेल रिस्पेक्टेड पर्सनस थे, ठीक है। उनको बेलाट्रिक्स ने बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया और इसकी फिर ग्रैंड मदर थी, उन्होंने इसकी अपब्रिंगिंग की, ठीक है। उसके बाद ये Harry Potter और रॉन वीज़ली और हरमाइनी ग्रेंजर का बहुत अच्छा लाइक फ्रेंड प्रूव होता है और थ्रू आउट द सीरीज़ इसने बड़ी ज़्यादा हेल्प किया उन तीनों की। और जो सेवन हॉरक्रक्स था वोल्डेमॉर्ट का, नाजिनी, इसने उसको डिस्ट्रॉय किया था। अब जो नेक्स्ट कैरेक्टर आता है हमारे पास वो है प्रोफेसर मैकगोनागल का। जो प्रोफेसर मैकगोनागल है ये हाफ ब्लड है, ठीक है। और जब भी इन्होंने एडमिशन लिया था स्कूल के अंदर उस तो उस उनको उस टाइम पीरियड पे जो सॉर्टिंग हैट है उसको बहुत टाइम पीरियड लगा, बहुत ज़्यादा वक्त लगा, मतलब लाइक राउंड अबाउट फाइव मिनट्स लगे थे ये डिसाइड करने में कि वो इनको रेवन क्ला के अंदर रखें या फिर ग्रिफिंडर के अंदर रखें। एनी how इनको ग्रिफिंडर हाउस के अंदर सॉर्ट कर दिया गया। अपनी एजुकेशन के बाद इन्होंने two years ministry of magic के अंदर काम किया। फिर उसके बाद जो है ये वापस आ गई हॉगवर्ट्स में। वहाँ पे इन्होंने head of the Gryffindor house के तौर पे काम किया और ट्रांसफिगरेशन प्रोफेसर के तौर पे काम किया। जब सेकंड विजिटिंग वॉर हुई थी तो उस टाइम पे ये सर्वाइव कर गई थी, ठीक है। उन्होंने अपनी जो जॉब थी as a mistress, head mistress, वो कंटिन्यू रखी थी, ठीक है। और उसके बाद जो है नेक्स्ट कैरेक्टर हमारे पास आ जाता है वो है सीरियस ब्लैक का। ये बेसिकली Harry Potter का गॉड फादर था और जेम्स पॉटर का उसके लाइफ टाइम पे ये उसका बहुत अच्छा फ्रेंड भी रहा है। जब ये स्कूल में थे तो इस टाइम पे इनके फोर फ्रेंड्स का ग्रुप था। उसमें एक था जेम्स पॉटर, एक सीरियस ब्लैक, एक रेमस लुपिन, एक पीटर पैट्रिग्यू। पीटर पैट्रिग्यू ने बाद में इनको धोखा दिया था और वो वोल्डेमॉर्ट के साथ मिल गया था, ठीक है। तो सीरियस ब्लैक जो है उनमें से सर्वाइव किया और जो है ना रेमस लुपिन है वो सर्वाइव किया। जेम्स पॉटर की तो डेथ हो गई थी वोल्डेमॉर्ट के चार्म से। तो लेटर ऑन जो है इसकी कज़न बेलाट्रिक्स ने इसको मर्डर कर दिया था और उसके बाद 1998 में रिजरेक्शन स्टोन के ऊपर ये Harry Potter को मिला दोबारा, यानी कि मतलब ब्रीफली अपेयर्ड हुआ था वहाँ पे, ठीक है, along with James and Lily Potter. अब इसके बाद नेक्स्ट कैरेक्टर हमारे पास आता है वो है गलेट ग्रिंडल वर्ल्ड का, ठीक है। तो ये जो गैलेट ग्रिंडल वर्ल्ड है इसको बेसिकली जो हमारा एल्बस डम्बलडोर है अपनी यंग एज में बहुत ज़्यादा पसंद करता था। विजर्डिंग वर्ल्ड के अंदर ये मोस्ट डेंजरस डार्क विजर्ड माना जाता है आफ्टर लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट, ठीक है। ये बहुत कॉम्प्लेक्स फिगर है और हाईली आइडियलिस्टिक और टैलेंटेड, टैलेंटेड फिगर भी दिखाया गया है, ठीक है। और 1998 की बात है कि जब इसने रिफ्यूज़ कर दिया था वोल्डेमॉर्ट को कि एल्डर वैंड की लोकेशन कहाँ पे है वो बताने से। नेक्स्ट कैरेक्टर हमारे पास आता है स्कैमेंडर का। ये जो है ना इंग्लिश विजर्ड था और मैगिजोलॉजिस्ट था और ये ऑथर था Fantastic Beast and Where to Find Them इस वर्क का। जब ये स्कूल में पढ़ने के लिए आया तो इसको हफल पफ हाउस में रखा गया और उसके बाद जब ये एजुकेशन कंप्लीट कर चुका था तो इसने मिनिस्ट्री ऑफ मैजिक को ज्वाइन कर लिया था। वहाँ पे इसने दो ईयर्स, टू ईयर्स स्पेंड किए थे in the office for house elf relocation, ठीक है। अब जो अगला कैरेक्टर आता है हमारे पास वो है जिनी वीज़ली का, ठीक है, जो कि रॉन वीज़ली की सिस्टर है और इसकी शादी Harry Potter से होती है और बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर रही है ये। सेकंड चैप्टर, सॉरी सेकंड जो नॉवल है हमारे पास चैम्बर ऑफ सीक्रेट, उसके अंदर ये अपेयर होती है। नेक्स्ट कैरेक्टर जो हमारे पास आता है वो है डोलोरेस अम्ब्रिज का। जो अम्ब्रिज है बहुत नेगेटिव कैरेक्टर दिखाया गया है। जब ये स्कूल के अंदर आती है, हॉगवर्ट्स स्कूल के अंदर, तो बहुत ही ब्रूटल ट्रीटमेंट करती है, हर एक को बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट करती है, स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट करती है और वहाँ पे जाने के बाद ये एल्बस डम्बलडोर को भी वहाँ से फायर्ड कर देती है, ठीक है। ये British Ministry of Magic bureaucrat है जिसने senior under secretary to the minister for magic under ministers Cornelius Fudge वगैरह वगैरह इनके अंडर काम किया है, ठीक है। अब उसके बाद जो है जब सेकंड विजर्डिंग वॉर होती है उस टाइम पीरियड पे she was sentence to Azkaban, ठीक है, अपने क्राइम्स की बेस पे जो इसने मुगल, जितने भी मगल बॉन्ड्स होते हैं उनके अगेंस्ट किए होते हैं और for the last rest of her life ये वहीं पे अज़काबान में रहेगी। अगला करेक्टर आता है हमारे पास पेंसे पार्किंसन का, ठीक है, जो कि एक प्योर ब्लड और हाफ ब्लड दोनों तौर पे काउंट होती है और नेशनलिटीज़ की ब्रिटिश और आयरिश काउंट होती है। ये एक विच थी जो कि Harry Potter's year at Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry में आती है, ठीक है। अब उसके बाद जो है ये।
स्लिथरिन हाउस में इसको रखा गया था जब फाइनल बैटल होती है सेकंड विजर्डिंग वर्ल्ड की, तो उस टाइम पीरियड पे सेकंड में 1998 की बात है, पेंसे जो है spoke up in favour of turning Harry Potter over to Lord Voldemort. ये जो रिएक्शन होता है ये करता है जो मेजोरिटी होती है स्कूल मेट्स की, वो अपनी जो वैंड होती है वो हैरी के डिफेंस के लिए इसकी तरफ कर देते हैं। और ये अज्यूम अज्यूम किया जा सकता है कि जो पेंसे है उसने second world second wizarding war जो थी उसमें सर्वाइव किया था, लेकिन हमें बाद में नज़र नहीं आई। नेक्स्ट कैरेक्टर हमारे पास आता है सोर्टिंग हैट का, very important character Sorting Hat. कब से बात कर रही थी मैं इसकी। ये ऐसी हैट है जो फीलिंग्स रखती है, ठीक है, और जो डिफरेंट पर्सनस होते हैं उनको डिफरेंट हाउसेज में भेजती है, उनकी क्लासिफिकेशन करती है। अगला कैरेक्टर हमारे पास आता है चू चैंग का। ये रेवनक्ला हाउस से बिलोंग करती है और ये सीकर भी है। किसकी सीकर है? रेवनक्ला क्विडिच टीम की, ठीक है। ये Harry Potter की एक्स गर्लफ्रेंड भी थी और अपने फिफ्थ ईयर में ये डेटिंग करती है सेड्रिक डिगरी के साथ। सिक्स्थ ईयर में ये डम्बलडोर्स आर्मी को ज्वाइन कर लेती है और सेकंड विजर्डिंग वॉर के अंदर ये सर्वाइव करती है और एक मगल से शादी कर लेती है। पीटर पैट्रिग्रू, असल में तो ये रॉन वीज़ली का चूहा है, ठीक है जी बिल्कुल। जेम्स को, सीरियस ब्लैक को और लुपिन को बिट्रे करने के बाद, धोखा देने के बाद ये क्या होता है, ये अपने आप को रॉन वीज़ली के चूहे के अंदर तब्दील कर लेता है, इसको स्कैबर कहा गया है, ठीक है। और बाद में जब ये वापस आता है तो यही लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट को वापस बनाता है। किस तरह बनाता है? हैरी के ब्लड से, और ये जो है सेड्रिक उसकी भी डेथ का कॉज बनता है। उसके बाद नेक्स्ट कैरेक्टर हमारे पास है नाजीनी का। नाजीनी बेसिकली एक फ़ीमेल है और ये एक स्नेक है, ये हॉरक्रक्स भी है किसका? वोल्डेमॉर्ट का, ठीक है, लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट का ये हॉरक्रक्स भी है। इसके अंदर लाइफ है किसकी? वोल्डेमॉर्ट की एग्जिस्ट करती है। इसके बाद नेक्स्ट कैरेक्टर हमारे पास आता है वो है डडले डर्सले का। डडले कौन है? आपको पता है अच्छे से डडले कौन है। ये बेसिकली कज़न है Harry Potter का, जो कि Harry Potter के साथ बहुत ही ब्रूटल ट्रीटमेंट रखता है थ्रू आउट द सीरीज़. तो बहुत ज़्यादा ब्रूटल ट्रीटमेंट रखता है ये Harry Potter के साथ, उसको टॉर्चर करता है उसकी चाइल्डहुड लाइफ के अंदर। लेकिन उसके बाद जब ये बड़े हो जाते हैं और जब वोल्डेमॉर्ट जो है वो उसको अटैक करने लगता है डडले के ऊपर, तो उस टाइम पीरियड पे जो डडले है उसको Harry Potter सेव करता है और आफ्टर सेकंड विजिटिंग वॉर जो है ये बच जाता है और उसके बाद ये शादी कर लेता है और इसके बाद जो है इसके दो बच्चे भी होते हैं और ये हैरी के साथ कांटेक्ट में ही रहता है। अगला कैरेक्टर हमारे पास आता है ल्यूशियस मैलफॉय का। जैसे इसका नाम ही जो है वो सैटन के नेम पे रखा गया है ल्यूशियस, तो इसका कैरेक्टर भी सैटनिक कैरेक्टर था। ये मैलफॉय का जो ड्रैको मैलफॉय है उसका फादर है और ये डेथ ईटन में से एक है।
ये एक प्योर ब्लड है और साथ ही साथ जो है जैसा कि डेथ ईटर था ये, और वोल्डेमॉर्ट जो है उसने इसके साथ बहुत बुरा सलूक भी किया, इसको प्रिजन भी कर दिया था, ठीक है। और इसने फाइनली क्या किया, रेबल्ट किया अगेंस्ट वोल्डेमॉर्ट्स, ना सिर्फ इसने बल्कि इसकी फैमिली ने भी। तो जब सेकंड विजर्डिंग वॉर ख़त्म हुई थी और जब वोल्डेमॉर्ट की डेथ हो गई थी, इसकी जो फैमिली थी उनको पार्डन कर दिया गया था, माफ़ कर दिया गया था, क्योंकि इन्होंने वोल्डेमॉर्ट के अगेंस्ट रेबल किया था, बागी हो गए थे उसके अगेंस्ट इसी बेस पे। इसके बाद जो नेक्स्ट कैरेक्टर है हमारे पास वो है हेडविग का। हेडविग बेसिकली कौन है? ये आउल है उसका, Harry Potter का, जिसको हैग्रिड ने गिफ्ट किया था Harry Potter को, और थ्रू एंड थ्रू बहुत लॉयल रहा है ये Harry Potter के साथ। आगे नेक्स्ट कैरेक्टर है हमारे पास फ्रेड वीज़ली का एंड जॉर्ज वीज़ली का। फ्रेड की डेथ हो जाती है, ठीक है, ड्यूरिंग the battle, और ये फ्रेड और जॉर्ज जो हैं ये आपस में ट्विंस हैं और ये रॉन वीज़ली के और जिनी वीज़ली के ब्रदर्स हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास नार्किसा मेल्फॉय। जो नार्किसा मेल्फॉय है ये मदर है ड्रैको मेल्फॉय की और वाइफ है ल्यूशियस मेल्फॉय की। थ्रू आउट इसने अपने हस्बैंड को सपोर्ट किया है, ब्लड की प्योरिटी पे बिलीफ रखती है। बेलाट्रिक्स जो है इसकी यंगर सिस्टर है, सॉरी ये बेलाट्रिक्स की यंगर सिस्टर है, ठीक है। ये खुद ऑफिशियल डेथ ईटर नहीं थी लेकिन अपने हस्बैंड को हमेशा सपोर्ट किया इसने। नेक्स्ट हमारे पास आता है फ्लेयर डेलाकोर का करेक्टर। इसने Beauxbatons academy of magic को अटेंड किया था, यानी कि जो स्कूल था वो वाला, ठीक है। और 1994 से 1995 तक ये स्कूल ईयर्स थे इसके। और ये जो था ना अपने स्कूल की ट्राईविजर्ड टूर्नामेंट की चैम्पियन थी ये। ये जो करैक्टर था इसने बड़े ही ब्रेवली कम्पीट किया था, लेकिन एंडेड क्या हुई थी टूर्नामेंट की, बड़ी ट्रेजिक एंडेड हुई थी, क्योंकि उसकी एंडिंग के अंदर जो सेड्रिक था उसकी डेथ हो गई थी, ठीक है, और जो लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट था वो वापस आ गया था। जब सेकेंड विजर्डिंग वॉर हुई थी तो ये और बिल, इन दोनों के तीन चिल्ड्रन थे और सेकेंड विजर्डिंग वॉर से पहले ही इनकी शादी हो चुकी हुई थी। नेक्स्ट कैरेक्टर आता है हमारे पास एल्बस सेवरस पॉटर का, जो कि बेटा है Harry Potter का, और ये छोटा भाई है जेम्स सीरियस का और बड़ा भाई है लिली लूना का। अगला कैरेक्टर आता है हमारे पास वो है लिली पॉटर का। Lily Potter basically Harry Potter की मदर है, पेटूनिया की सिस्टर है और ये एक विजर्ड थी, ठीक है। जब हैलोवीन नाइट थी 1981 की, तो उस दौरान वोल्डेमॉर्ट जब मारने के लिए आया था Harry Potter को, तो तब इसकी 1981 को डेथ हो गई थी, ठीक है, 31 अक्टूबर में, अपने बेटे की जान बचाते हुए।
नेक्स्ट करेक्टर है हमारे पास फ्लिच का। जो फ्लिच था ये एक स्क्विब था, ठीक है, जिसको जादू नहीं आता था लेकिन इसके पेरेंट्स को जादू आता था। और ये केयर टेकर था Hogwarts schools of witchcraft and wizardry का, और ये 1973 से यहाँ पे केयर टेकिंग कर रहा था। इसकी एक कैट थी, उसका नाम था मिसेस नॉरिस, ठीक है, और ये अपनी कैट से बहुत ज़्यादा प्यार करता था। जब बैटल ऑफ हॉगवर्ट्स हुई थी 1998 में तो फ्लिच ने स्टूडेंट्स की बड़ी हेल्प की थी वहाँ से एस्केप करने के लिए बैटल के अंदर। और इसके अलावा सेकेंड विजर्डिंग वॉर के बाद इसने अपनी जो जॉब थी वो कंटिन्यू रखी केयर टेकर वाली। नेक्स्ट आता है हमारे पास मूडी का करेक्टर, अलेस्टोर मूडी। ये जो है ये प्योर ब्लड था और ये ऑर्डर ऑफ the Phoenix का मेंबर भी है, ठीक है। और इसके अलावा एल्बस डम्बलडोर की रिक्वेस्ट के ऊपर इसने आकर जो स्कूल है उसको ज्वाइन किया था 1994 में defence against the dark arts professor के तौर पे। लेकिन जब ये आ रहा था तो इसको बार्टी क्राउच जे एन आर जो है उसने किडनैप कर लिया था। और जो बार्टी क्राउच था वो खुद इसके मूडी के फेस के अंदर डिस्गाइज करके आया था Harry Potter को किडनैप करने के लिए, ताकि वो वोल्डेमॉर्ट तक उसको लेके जा सके। एनी how जब ये बार्टी क्राउच जो है पकड़ा गया और जो मूडी है वो उसको रेस्क्यू करवा लिया गया, तो सेकंड टाइम पे फिर वो हमारे पास सेकंड विजर्डिंग वॉर के अंदर आया, उसने बैटल लड़ी, ठीक है। और उसके बाद जो है 1997 में इसकी डेथ हो जाती है। नेक्स्ट हमारे पास करेक्टर था जेम्स पॉटर का, जो कि Harry Potter का फादर था, ठीक है। और जब लिली पॉटर की डेथ होती है तब जेम्स पॉटर की भी डेथ हो जाती है। ये एक प्योर ब्लड था। नेक्स्ट आता है हमारे पास कैरेक्टर जेम्स सीरियस पॉटर, जो कि Harry Potter का बेटा है। इसके बाद नेक्स्ट कैरेक्टर हमारे पास आता है वो है डीन थॉमस का। ये क्विडिच टीम के अंदर चेज़र के तौर पे काम करता था, ठीक है। और इसके अलावा एक ग्रिफिंडर के अंदर बिलोंग करता था, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट कैरेक्टर आता है हमारे पास वो है मॉर्निंग मार्टल का, ठीक है। और इसकी डेथ हुई थी, कैसे हुई थी? इसकी डेथ टॉम रिडल की आइज़ में देख के ही हुई थी। और उसके बाद जो है ये थ्रू एंड थ्रू वॉशरूम में ही रहती थी और ये रोती रहती थी, रोती रहती थी, ठीक है। ये एक बेसिकली रूह थी। और उसके बाद नेक्स्ट कैरेक्टर था हमारे पास वो है ट्रिलॉनी का। जो ट्रिलॉनी है ये फॉर्चून टेलर है, ये हॉगवर्ट के अंदर प्रोफेसर ऑफ डिविनेशन है। इसके बाद जो नेक्स्ट कैरेक्टर है वो है विंकी का। विंकी जो है ये एक फ्रीड फीमेल हाउस हेल्प है, जो कि कभी भी फ्री होना चाहती ही नहीं थी। और ये किन की एल्फ थी? ये बा-, बार्टी क्राउच की एल्फ थी, ठीक है। जब ये इसको फ्री कर दिया गया विंकी को तो इसको अच्छा खासा डिप्रेशन हो गया और डिप्रेशन के बाद इसने हैवीली ड्रिंकिंग करना शुरू कर दी थी।
डॉबी ने विंकी को जॉब लेके दी थी Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry के अंदर, ठीक है, जहाँ पे इसने सेकंड टाइम Harry Potter से मुलाकात की थी। और सेकेंड मई 1998 को जब बैटल ऑफ हॉगवर्ट्स हुई थी तो विंकी ने उसके अंदर पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। इसके बाद जो करेक्टर है वो है आंट पेटूनिया का। पेटूनिया मैंने आपको बताया था Harry Potter की आंट है, ठीक है, जो कि Harry Potter से बहुत ही बुरा बिहेवियर रखती है। ये डर्सले की डडले की मदर, ठीक है, और वर्नन अंकल की जो है ना ये वाइफ है। और उसके अलावा ये जो लिली है उसकी बहन थी और लिली से जेलस होती थी क्योंकि लिली के पास मैजिकल पावर थी और सारे लिली को अडोर करते थे, इसी बेस पे लिली से बहुत ज़्यादा जेलस होती थी। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास करेक्टर फ्लिंगन का, सॉरी शीमस फिंगन का। जो जो ये शीमस है ना ये ग्रिफिंडर से बिलोंग करता था। और उसके बाद जो है ये पहले तो इसने हैरी के ऊपर डाउटेड था कि हैरी जो है लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट की बात करता है, ठीक है, हैरी सही बातें नहीं करता, लेकिन बाद में जो है इसको रियलाइज़ हुआ इसकी गलती का और इसने माफ़ी मांगी Harry Potter से और इसने डम्बलडोर्स आर्मी को ज्वाइन कर लिया था। और इसने बैटल ऑफ हॉगवर्ट्स के अंदर ना बड़ा ब्रेवली पार्टिसिपेट किया था। इसके बाद नेक्स्ट कैरेक्टर आता है हमारे पास, वो है विक्टर कोरम का। जो विक्टर क्रम था ना ये एक बल्गेरियन विजर्ड था, ठीक है। इसने ड्रमस्ट्रैंग इंस्टीट्यूट को अटेंड किया था, ये सीकर था, ये क्विडिच टीम के अंदर पार्टिसिपेट करता था, ये बल्गेरियन नेशनल क्विडिच टीम के अंदर था, ठीक है। और इसकी एज जो थी उस टाइम पीरियड पे 18 थी। इसने भी ट्राई टूर्नामेंट के अंदर पार्टिसिपेट किया था। अब उसके बाद नेक्स्ट कैरेक्टर था हमारे पास, वो है रेगुलस ब्लैक का, जो कि सीरियस ब्लैक का ब्रदर था। इसको स्लिथरिन स्कूल के अंदर, स्लिथरिन हाउस के अंदर सॉर्ट किया गया था। उसके बाद जो है ये डेथ ईटर बन गया था वोल्डेमॉर्ट का, लेकिन बाद में से देखा कि वोल्डेमॉर्ट के तो एम्स अच्छे नहीं हैं, तो इसने वोल्डेमॉर्ट को छोड़ने का फ़ैसला किया। और इसको जो वोल्डेमॉर्ट का एक हॉरक्रक्स था उसके बारे में पता लगा तो इसने फ़ैसला किया वो उसको डिस्ट्रॉय कर देगा, ठीक है। और इसको जो है सलाजार स्लिथरिन जो है ना उसके लॉकेट लेने के बाद 1979 में मार दिया गया था। नेक्स्ट हमारे पास आता है डर्सले का। वर्नन डर्सले जो है ये अंकल आ, अंकल है Harry Potter के और पेटूनिया के हस्बैंड है, और ये डर्डले के फादर है और इनका भी बड़ा नेगेटिव रोल रहा है, इन्होंने बड़ा एक्सप्लॉइट किया Harry Potter को। नेक्स्ट कैरेक्टर हमारे पास आता है वो है एस्टोरिया का। एस्टोरिया जो है ये बेसिकली ड्रैको मैलफॉय की वाइफ है। उसके बाद नेक्स्ट कैरेक्टर हमारे पास आता है वो है पीव्स का। पीव्स जो है ना ये हॉगवर्ट के अंदर एक।
इनडिस्ट्रक्टिबल स्पिरिट ऑफ केओस है। ये through and through troubles create करते हैं स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है, और इनहेबिटेंट्स के लिए, स्पेशली आर्गस फ्लिच के लिए, ठीक है। और इसको जो कंट्रोल कर सकता था वो था ब्लडी बैरन और एल्बस डम्बलडोर, बस। जो नेक्स्ट कैरेक्टर है वो है लिली लूना पॉटर का, जो कि Harry Potter की और जिनी वीज़ली की डॉटर है। आप ये देख सकते हैं ये, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट कैरेक्टर जो हमारे पास आता है वो है क्रुएलिंग सॉरी प्रोफेसर क्रुएल का। प्रोफेसर क्रुएल जो है ये बेसिकली हमारे पास फर्स्ट पार्ट में ही अपेयर होते हैं फिलोसोफर स्टोन्स के अंदर, और उसी में ही इनकी डेथ हो जाती है। ये वोल्डेमॉर्ट के सपोर्टर हैं जो अपेरेंटली तो मैड लाइक क्रिएचर एक्ट करते हैं, लेकिन ये इन रियलिटी में मैड है नहीं है, ठीक है। तो ये लोगों को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते हैं कि मैं एक मैड मैन हूँ, बट एक्चुअली में नहीं है। इनके जो बैक है, इनकी जो टर्बन है, टर्बन के अंडर वोल्डेमॉर्ट का सर है। इन्होंने वोल्डेमॉर्ट को सपोर्ट किया था और कहा था वोल्डेमॉर्ट को कि मैं आपको आपकी बॉडी वापस लेने में हेल्प करूँगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास करेक्टर प्रोफेसर फ्लिटविक का। जो प्लस प्रोफेसर फ्लिटविक है ये बेसिकली चार्म्स मास्टर थे इस स्कूल के अंदर, और ये रेवनक्ला हाउस के हेड भी हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास करेक्टर वो है ग्रैब एंड कॉयल का, ये कॉयल है, और जो दोनों है throughout the series Harry Potter sorry ये मालफॉय के फ्रेंड्स रहे हैं, लॉयल फ्रेंड्स। नेक्स्ट हमारे पास करेक्टर आता है हुक का। मिस हुक जो है ये इनको मीन्स स्टूडेंट्स को फ्लाइंग इंस्ट्रक्शंस देती थी। ये स्कूल के अंदर फ्लाइंग इंस्ट्रक्टर थी और क्विडिच रेफरी भी थी। नेक्स्ट है हमारे पास करेक्टर जो है वो ओलिवेंडर का। ओलिवेंडर जो है ये वैंड्स को सेल करता है, ठीक है। थ्रू आउट द सीरीज़ जो भी वैंड खरीदता है इनसे ही खरीदता है, और ये Harry Potter को बताते हैं कि जो वैंड है वो अपना मास्टर खुद चूज़ करता है, और कहता है मैं सरप्राइज़ हूँ जो तुम्हारी वैंड है उसने तुम्हें चूज़ किया, क्योंकि वैंड ने पहले कभी किसी और के हाथ में सूट नहीं की और ये वैंड बहुत स्पेशल है। नेक्स्ट है करेक्टर हमारे पास वो है नियरली हेडलेस निक का, जिनका real name sir Nicholas de Mimsy Porpington था, प्रोपिंगटन, ठीक है। आफ्टर इनकी डेथ ये नियरली हेडलेस निक के नेम से फेमस हो गए। इसके बाद हमारे पास एक करप्ट करेक्टर है प्रोफेसर लोकहार्ट का। जो प्रोफेसर लोकहार्ट है ये क्या करते थे, ये दूसरों की लिखी हुई पब्लिकेशंस जो हैं उनकी पब्लिकेशंस को अपने नेम से पब्लिश करवाया करते थे, और इनको एक ही चार्म आता था, वो था दूसरों की मेमोरी को भुला देने वाला। नेक्स्ट करेक्टर आता है हमारे पास वो है अरागोग का। अरागोग जो है ये बेसिकली एक स्पाइडर है, ठीक है, बहुत बड़ी स्पाइडर जिसको है, आ, आ, हैग्रिड लेके आया था स्कूल के अंदर, ठीक है। और ये ऐसी स्पाइडर है जो कि बेसिलिस्क, जो कि स्नेक है, उससे डरती हैं, ठीक हो गया। और ये सारी स्टोरी जो है और हैग्रिड की जो इनोसेंस की स्टोरी है वो रिवील करती है Harry Potter को और रॉन वीज़ली को। नेक्स्ट आता है हमारे पास वो है मिस स्प्राउट का। मिस स्प्राउट जो है वो ऐसा पॉइजन तैयार करती हैं जिससे जो बेसिलिस्क का किया हुआ जो अटैक है वो ख़त्म किया जा सकता है, ठीक है। जिससे बेसिलिस्क जो है, जिस जो कोई भी बेसिलिस्क की आइज़ में देखता है तो उससे क्या होता है, जो इन देखने वाला उसकी आइज़ में होता है ना, वो अनकॉन्शियस स्टेट में चला जाता है। तो इन्होंने ऐसा वो पॉइजन प्रिपेयर किया जिससे जितने भी लोग बेसिलिस्क के अटैक के अंदर आ गए थे वो सब ठीक हो गए। नेक्स्ट हमारे पास है पर्सी वीज़ली। पर्सी वीज़ली जो है वो प्रीफेक्ट रहे हैं स्कूल के अंदर, ग्रिफिंडर के प्रीफेक्ट थे और ये रॉन वीज़ली के और साथ ही साथ जो है बिल वीज़ली के और साथ में फ्रेड और जॉर्ज के भाई थे। नेक्स्ट आता है हमारे पास करेक्टर आर्थर वीज़ली। ये रॉन वीज़ली और इन सब के फादर हैं। इन सब से मुराद सब वीज़लीज़ के फादर हैं, ठीक है। और ये मिनिस्ट्री ऑफ मैजिक के अंदर काम करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास सेड्रिक। सेड्रिक जो है हमारे पास गॉबलेट ऑफ फायर के अंदर अपेयर हुए और इसी की डेथ जो है गॉबलेट ऑफ फायर के ट्राई विजिट टूर्नामेंट के एंड पे हो जाती है, जो कि बहुत ट्रेजिक डेथ होती है। पीटर पेट्रीग्रू जो है वो इनको मारता है। आगे करेक्टर है हमारे पास आता वो है इगोर का। ये विजिट और हेडमास्टर था डर्मस्ट्रैंग इंस्टीट्यूट के अंदर। ये डेथ ईटर भी रहा है लेकिन इसने बाद में इससे हट गया था। बार्टिमियस क्राउच सीनियर जो है ये 1995 में इनकी बर्थ हुई। ये ब्रिटिश प्योर ब्लड विजर्ड है, ठीक है। ये फादर है बर्टिमियस क्राउच जूनियर के। ये एक influential British ministry of magic official थे during the mid of the late twenty century और उसके बाद ये हेड भी थे of the department of magical magical law enforcement. इनकी रेपुटेशन थी fighting fire with fighting fire with fire, इस नेम से इनकी रेपुटेशन थी और अपनी जॉब के साथ बहुत ज़्यादा लॉयल थे। आगे आ जाता है हमारे पास ओलंप की, सॉरी ओलंप का करेक्टर। ये फ्रेंच हाफ जायंट विच थी, ठीक है, और हेडमिस्ट्रेस थी ये ब्यूक्सबटन एकेडमी ऑफ मैजिक की। नेक्स्ट आता है हमारे पास करेक्टर कोई भी नहीं। Thank you so much for watching this video. सब के सब characters through out the series जितने भी अब तक आ चुके हैं हमने इस वीडियो के अंदर डिस्कस कर लिए हैं। Thank you so much for watching this video. Please subscribe our channel. दुआओं में ख़ास याद रखिएगा। इस वीडियो को बनाने में बहुत टाइम लगा है, ठीक है, और ये स्पेशल मैंने आपकी रिक्वेस्ट के ऊपर बनाई है, तो इसको लाइक भी ज़रूर करिएगा, दोस्तों से शेयर भी करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।